मैं रिवर्स गियर करता हूँ। ये आप देख सकते हैं इस तरह से जो है ब्लू स्क्रीन आ रही है। रहा हूँ इसकी फैक्ट्री रीसेट जो है मैं करने वाला हूँ। देखते हैं अगर उससे जो है ये इशू जो है रिजॉल्व होता है या नहीं। हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी? तो आज हमारे पास है टोयोटा ग्लांजा और इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है। इसका जो Reverse Camera है उसमें प्रॉब्लम आ रही है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा। जैसे रिवर्स गियर करते हैं तो इसमें जो है ब्लू स्क्रीन आ रही है, जैसे हम रिवर्स कर देंगे, और जो इसकी जो गाइडलाइंस हैं वो दिखाई दे रही हैं, लेकिन जैसे ही रिवर्स गियर करते हैं तो सारी स्क्रीन जो है इंफोटेनमेंट सिस्टम के ऊपर जो है ब्लू है। तो अभी चलिए मैं रिवर्स गियर करता हूं और ये आप देख सकते हैं इस तरह से जो है ब्लू स्क्रीन आ रही है। और ये अभी जो है कार जो है बिल्कुल पावर ऑन मोड में है। तो अभी मैं सोच रहा हूं कि इसको फिक्स कैसे किया जाए, लेकिन एक मैं ट्राई कर रहा हूं। इसकी फैक्ट्री रीसेट जो है मैं करने वाला हूं। देखते हैं अगर उससे जो है ये इशू जो है रिजॉल्व होता है या नहीं। फैक्ट्री रीसेट से तो वैसे बाकी जो सारी सेटिंग्स हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम की उनको रीसेट करेगा। कैमरा का मुझे लगता नहीं कि इसमें कोई लेना देना, लेकिन फिर भी एक कोशिश करते हैं। अदरवाइज हमें जो है इसके ऑथोराइज जो है टोयोटा के शोरूम में हमें दिखाना पड़ेगा। तो चलिए अभी मैं आपके सामने करता हूँ। ये अभी जो है न्यूट्रल मैंने कर दिया है और यहाँ सेटिंग में हम जाएंगे और सेटिंग के बाद ये वाला जो सेटिंग ये ऑलरेडी ये ये यहाँ से साउंड का, ये सेटिंग का है, तो हम सेटिंग्स वाला ऑलरेडी सेलेक्टेड है। तो यहाँ सबसे नीचे हम इस सेटिंग्स में जाएंगे, रीसेट टू फैक्ट्री सेटिंग्स, यहाँ क्लिक करेंगे तो ये पूछ रहा है कि do you want to reset all settings. तो ये जो डिफॉल्ट सेटिंग्स जो OEM की जब ये मैन्युफैक्चर हुई थी उसी सेटिंग्स में जो है हमें ले जाएगा। उसके बाद आपने अपनी कस्टमाइज जो भी सेटिंग्स इंफोटेनमेंट सिस्टम में करके रखी हैं वो सारी जो है क्लियर इनको वाइप अप कर देगा। तो चलिए अभी मैं इसको रीसेट कर रहा हूं, देखते हैं क्या होता है। ये देखिए, देखते हैं कितना टाइम लेता है। Resetting all settings to the factory default हो गया। अभी ये शायद इसको रिबूट करेगा। तो चलिए ये रिबूट और ये टोयोटा का लोगो अभी देखते हैं क्या कुछ रहता है। तो रीसेट तो बड़े जल्दी हो गया, मुझे लगता नहीं कि इशू रिजॉल्व हुआ है, <laughs> लेकिन देखते हैं गॉड ग्रेस क्या रहता है। पहले इसको हम करते हैं यहाँ डीआरएम पर, और अभी जो है मैं इसको जो है रिवर्स गियर जो है मैं इसमें अप्लाई करने वाला हूं कार में।
तो अभी भी प्रॉब्लम वैसी की वैसी है, तो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। तो हमें जो है टोयोटा के ऑथोराइज शोरूम में विजिट करना पड़ेगा। गाइस, अगर आपने इस तरह की प्रॉब्लम फेस की है और उसका जो सॉल्यूशन है आपको कैसे मिला, क्या सॉल्यूशन उसका रहा, तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और या आपने भी इसके टोयोटा के ऑथोराइज सर्विस सेंटर में जो है विजिट किया, वहीं आपको इसका सॉल्यूशन मिला, या फिर आपने खुद से भी इसको फिक्स किया, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। Thanks for watching, thank you very much, stay safe.